नितीश कुमार G20 मीट में हुए डिनर पार्टी में शामिल हुए थे इधर लालु यादों ने दे रहा है तो अपने आवास में भोज दिया और इसी सियासत के बीश बिहार में भोज की चर्चा पर जोर है विशेपर अधिक जानकारी देने के लिए पटना से हमारे सही होगी आफ़ताब जो जो क्या आफ़ताब एक तरफ जहां नितीश कुमार G20 में आयो जित डिनर पार्टी में शामिल होने गये थे इधर दूसरे तरफ लालु प्रशाद्या दो अपने आवास पर भोज कर रहे इसको लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे? कि लालु प्रशाद यादव भी अपने ताकत का इधार करना चाहते हैं इसलिए कि आपने पिछले दिनों देखा होगा कि कॉंग्रेस के वरिष्क नेता और पुरुव अध्यक्ष राहूल गांधी को लालु यादव मतन बनाते नजर आ रहे हैं एक तरफ नितिश कुमार क कि राश्टपती के आमंत्रन पर वहां दिल्ली में शामिल हुए हैं उसके बाद जो है कि लालु प्रशाद यादव अपने आवास पत्ना में जो है कि पार्टी का योजन किया गया जिसमें बहुत सारे जो बिहार सरकार के मंत्री थे और विधाट थे वो शामिल हो जी अज़िया आफ़ता जब से इंडिया अलायंस बनी है तब से हम ये देख सकते हैं कि भोज पे भोज और लोग व्यंजने बना रहे हैं अलायंस के पार्टी एक साथ भोज कर रहे हैं और अलग-अलग तरीके के विंजमें तो इसको क्या कह सकते है राजनिती में इन्होंने खाने को क्यों साथ ले आया है तो कि इस बात से कते ही इंकार नहीं किया जा सकता है कि लालू यादों देश की राजनीती में कड़ावर नेता हैं और इनकी भूमिका हमेशा रही है आप पिछले वर्स जाएंगे तो जब कॉंग्रेस की सरकार की अद्धेश सोनिया गांधी तो कहीने कहीन लालू यादों की आहिम भूमिका होती थी सरकार को बचाने में और हमेशा इन्होंने भारती जंता पार्टी का विरोत किया है उस पर निशाना साधा है तो हम कह सकते हैं कहीने कहीन लालू यादों फिर से अपने नए अंदाज में जोंकी नजर आ रहे हैं औ और ऐसे में अब कहना मुश्किल होगा, आगे आने वाले वक्त में तेह हो पाएगा, कि आखिर इसका निसकर्स क्या निकलता है, इसका मने फैसला क्या निकलता है, लेकिन ये जरूर हम कह सकते हैं, कि फिलाल लालु यादव इस बात का मतलब इजहार करना चाहते हैं, और आई आई टी, जी, नीट एस्पिरेंस के सपने को पंक देने आ गया है, कम्प्लीट सॉल्यूशन इस्टिूट, यहाँ है स्मार्ट क्लास रूप, वन टूवन डाउट क्लेरिंग सेसम, आस्क देस्पर्ट, वीडियो सॉल्यूशन और भी बहुत कुछ, मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके मेंचोर, फाल्टेशन क्लासे फ्रॉम क्लास 6 ओनवार्स, पर यह ब्राइट फूचर, विजिट, कम्प्लीट सॉल्यूशन इस्टिूशन इस्टिूशन